कनाडा के प्रधानमंत्री Justin Trudeau ने जो कनाडा की संसद में बयान दिया है, उसके बाद खालिस्तानी अलगाववादी, आतंकवादी और उनके समर्थकों की एक खौफनाक साजिश का खुलासा हुआ है। कनाडा में जो भारतीय दूतावास है या फिर भारतीय काउंसलेट है, उनके सामने 25 सितंबर को हिंसक प्रदर्शन या फिर उग्र प्रदर्शन की पूरी तैयारी कर ली गई है। सरे, वैंकूवर, ब्रिटिश कोलंबिया जगहों, इन जगहों पर भी जो हिंसक प्रदर्शन है वहां उनकी पूरी तैयारी कर ली गई है। और ये पूरी जो तैयारी की गई है, साजिश बनाई गई है कनाडा के प्रधानमंत्री के बयान के आने के बाद, जिसमें उन्होंने खालिस्तानी अलगाववादी आतंकी Hardeep Singh Nijjar की हत्या के लिए भारतीय एजेंसियों को जिम्मेदार समझाया है। और अब निज्जर कौन है? निज्जर वही शख्स है जिस जो भारत के आतंकवादियों की लिस्ट में मोस्ट वांटेड था और अब जब कनाडा के प्रधानमंत्री इसके मददगार बनते हैं, इसकी हिमायतगार बनते हैं और इसकी मौत के लिए भारत की एजेंसियों को जिम्मेदार ठहराते हैं, तो अब जो खालिस्तानियों में किस तरीके से बल बढ़ आया है, किस तरीके से उनके कॉन्फिडेंस में इजाफा हुआ है, ये साजिश उसका खुलासा करती है। ऐसा नहीं कि पहली बार ही ऐसे कनाडा के अलग-अलग जगहों में भारतीय संस्थानों के सामने ऐसे हिंसक प्रदर्शन हो रहे हैं, इससे पहले भी हुए हैं। तीन महीने से लगातार ऐसे प्रदर्शन हो रहे हैं। इससे पहले Hardeep Singh Nijjar की जब हत्या हुई थी, उसके बाद चार बड़े प्रदर्शन हो चुके हैं। पहला ऑपरेशन ब्लू स्टार के बरसी पर, दूसरा Hardeep Singh Nijjar का अंतिम संस्कार के लिए जब यात्रा निकल रही थी, तीसरा जी ट्वेंटी आयोजन, चौथा रेफरेंडम, और इसके बाद अब इस मौके को भी उन्होंने एक हथियार के रूप में इस्तेमाल किया है। और इसमें कोई दो राय नहीं है कि जो यह खालिस्तानी समर्थक या खालिस्तानी जो संगठन है 25 सितंबर को यह बड़े प्रदर्शन करेंगे। तो इसमें जो निज्जर का सहयोगी रहा, निज्जर की कभी पैरवी कर रहा गुरपतवंत सिंह पन्नू भी इसमें आगे रहेगा। और हर बार की तरह जैसे वो वीडियो जारी करता है, इस बार भी पूरी संभावना है कि उसका वीडियो जल्दी आएगा। हालांकि गुरपतवंत सिंह पन्नू भी अभी बचता फिर रहा है। जैसे ही भारतीय जांच एजेंसियों ने अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर अपना शिकंजा कसना शुरू किया है, पन्नू भी कभी-कभी गायब होता है, कभी-कभी सामने आता है सोशल मीडिया के जरिए से। तो बड़ी खालिस्तानी साजिश एक बार फिर News18 India ने बेनकाब की है। 25 सितंबर का दिन चुना है और वही दिन है जब कनाडा के प्रधानमंत्री ने निज्जर के बहाने भारत जैसे मजबूत सहयोगी के खिलाफ इतना बड़ा कदम उठाया है।